हेलो दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, आज हम आप लोगों को एक पर्या जो है current affairs से जुड़ा हुआ और कह सकते हैं ये paryavaran aur paristhitikiy से जुड़ा हुआ एक महत्वपूर्ण टॉपिक है जो परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। ये ये ऐसा टॉपिक है, इसमें ये हम अगर पढ़ लेते हैं तो वन क्षेत्र से कहीं भी कहीं से भी current affairs से जुड़ा हुआ क्वेश्चन आएगा, तो यकीनन आप लोग को ये उसमें लाभान्वित होंगे आप लोग। तो इसमें हम लोग हम आप लोगों को ये बताने वाले हैं कि जो Bhartiya Van sarvekshan की अभी हाल ही में रिपोर्ट आई है, इसमें ये कहा गया है कि भारत में कितने परसेंट वन क्षेत्र हैं, विश्व के कितने विश्व के ऐसा कौन-कौन सा देश है जिसके पास अपनी भूमि का सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र फैले हुए हैं। और इसमें अगला आया है कि भारत में कौन से ऐसे राज्य हैं जिनके पास भारत की सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र है। और फिर अगली रिपोर्ट में, अगली पॉइंट में ये बताया गया है कि भारत में ऐसा कौन-कौन से राज्य हैं जो अपनी भूमि का सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र फैले हुए हैं अपनी ही भूमि में। और इसमें और आया है एक रिपोर्ट कि मतलब पूरा विश्व का कितना परसेंट कैसे है, उसमें तुलनात्मक एक कंपेयर किया गया है। और हम लोग इसमें और भी देखेंगे कि ये वन क्षेत्र क्या होता है, वन आवरण क्या होता है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये थोड़ा सा हम आपको ये इंट्रोडक्शन यहाँ पर दे दें कि ये वो ये वन क्षेत्र होता है। वन क्षेत्र का मतलब होता है ये कानूनी तौर पर मान्यता दे दी जाती है जिस ज़मीन को कि ये वन क्षेत्र के लिए है, तो उसे ही वन क्षेत्र कहा जाता है। इसका कतई मतलब ये नहीं होता है कि वहाँ पर पेड़ पौधे हों। जैसे मान लीजिए कागजात में हम लोग देखते होंगे खेत वोत के या फिर कहीं पेपर वगैरह में जो देखते होंगे ज़मीन की पेपर होती है, उसमें यह रहता है ये बागवान के लिए, ये बाग के लिए है, बगीचा के लिए है, वन के लिए है। लेकिन वहाँ पे अगर देखा जाए रियल में तो वहाँ पे कहीं सड़क बन गई है, कहीं मकान बन गया है, कहीं और कुछ बन गया है, कहीं फैक्ट्री लग गई है। तो वन क्षेत्र का ये मतलब नहीं होता है कि, कि वन क्षेत्र हो वहाँ ज़रूरी हो। और ये वन आवरण का क्या मतलब होता है? वन आवरण का मतलब यही होता है कि वहाँ जो जो मौजूदगी ज़मीन है उस पर कितना परसेंट वन फैला हुआ है, इसको वन आवरण कहा जाता है। ये तो हो गया थोड़ा सा इसके बारे में। अब आइए हम लोग इस पर बात करते हैं Bhartiya Van sarvekshan क्या है। देखिए, Bhartiya Van sarvekshan जो है पर्यावरण और वन मंत्रालय के अधीन एक ऐसी संस्था है जो वन क्षेत्रों को आकलन करती है और उसके बारे में आकलन करती है कि कितने वन बढ़े हैं, विश्व में कितने वन हैं और कितने वन बढ़ रहे हैं, कितने घट रहे हैं, भारत में कितने बढ़े कितने घटे, उसके बारे में ये आकलित करके ये रिपोर्ट प्रकाशित करती है। और यह रिपोर्ट जो है ये पर्यावरण और वन मंत्रालय को दे देती है। और पर्यावरण वन मंत्रालय का जो मंत्री होता है, जो इस समय के मौजूदगी मंत्री हैं भूपेंद्र यादव, उन्होंने ही इस साल का जो है रिपोर्ट ये पब्लिक किया। और इस रिपोर्ट में ये कई बातें थी। पहली बात तो इसमें थोड़ा सा इसके बारे में भी इंट्रोडक्शन बता देते हैं। ये उन्नीस से जो Bhartiya Van sarvekshan की जो ये रिपोर्ट आ रही है उन्नीस सौ सत्तासी से लगातार हर दूसरे वर्ष पर ये प्रकाशित होती है। ये एक साल गैप देकर आती है और ये बताती है कि भारत में कितने वन हैं, कहाँ पर किस राज्य में कितने वन क्षेत्र फैले हुए हैं और किस राज्य में वन आवरण अधिक है और भारत में कि, कितने वन क्षेत्र हैं, इन सभी के बारे में यह आकलन करके रिपोर्ट बनाती है। तो इसमें जो रिपोर्ट आई है, इसकी रिपोर्ट में अगर हम बात करें, इसकी रिपोर्ट जो है, इस रिपोर्ट में यह बताया गया है कि भारत के पास जितने वन क्षेत्र हैं पूरे विश्व की तुलना में केवल दो परसेंट है। अगर हम विश्व से भारत की तुलना करें, विश्व से, तो पूरे विश्व का जो है भारत में केवल दो परसेंट, दो दो परसेंट वन क्षेत्र हैं पूरे विश्व से अगर हम तुलना करें तब। लेकिन अगर हम ये केवल देखें कि भारत के अपनी ज़मीन पर कितना परसेंट वन क्षेत्र फैला हुआ है, तो उसका है चौबीस परसेंट। भारत के परिप्रेक्ष्य में हम लोग अगर देख रहे हैं तो भारत जो है अपनी भूमि का केवल 24 परसेंट वन क्षेत्र फैला हुआ है और बाकी सब और खाली है, उसमें और तरह के लोग हैं, मतलब नदी है, घर है, मकान है, ये सब है, ये है। और अगर हम लोग ये ये देखें इस रिपोर्ट में जो आई है कि सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र किस देश के पास है, अपनी कौन सा देश के पास मतलब वनावरण अधिक है, तो ये है कि सबसे ज़्यादा हमें लोग ये ये रिपोर्ट में जो बताई गई है ब्राज़ील के पास है। ब्राज़ील ब्राज़ील के पास 59 परसेंट है, यानी ब्राज़ील के पास जितनी अपनी भूमि है उसका 59 परसेंट केवल वन क्षेत्र फैला हुआ है। और अगर दूसरे दूसरे नंबर पर आता है पेरू। पेरू जो है, पेरू अपनी भूमि का सत्तावन परसेंट वन क्षेत्र फैला हुआ है। जितने जितना मतलब पेरू के पास अपनी भूमि है उसका सत्तावन परसेंट फैला हुआ है ये वन क्षेत्र। उसके बाद आता उसके बाद आता है कांगो। कांगो ऐसा एक देश है जो अपनी भूमि का उस पर लगभग छप्पन परसेंट छप्पन परसेंट ही है ना, हाँ, छप्पन परसेंट उसमें वन क्षेत्र फैले हुए हैं। और चौथे नंबर पर जो आता है वो है रूस। रूस के पास जो है अपनी भूमि का कुल 50 परसेंट लगभग वन क्षेत्र फैले हुए हैं। ये तो हो गया पूरे विश्व के परिप्रेक्ष्य में जो इस रिपोर्ट में बताई गई थी कि पूरे विश्व में किसके अपनी भूमि का कितना परसेंट किसके पास है। तो जो अपनी भूमि है, जो देश की अपनी भूमि है, उस पर इतना, ब्राज़ील के पास उनसठ, पेरू के पास सत्तावन, कांगो के पास छप्पन, रूस के पास पचास परसेंट भूमि है। और यही भारत के पास बात करें तो भारत जो है अपनी भूमि का चौबीस परसेंट जो है वन क्षेत्र फैला हुआ है। तो ये तो ये हो गया। और अगर हम अपने भारत के राज्यों की बात कर लें, किस राज्य के पास कितना वन क्षेत्र है फैला हुआ है, इसके बारे में अगर बात करें तो देखते हैं सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश।
मध्य प्रदेश जो है सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र फैला हुआ है अपने ओवरऑल में। भारत में जितने वन क्षेत्र हैं उसका मध्य प्रदेश के पास 11 परसेंट वन क्षेत्र फैला हुआ है। और दूसरे नंबर पर आता है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश अरुणाचल प्रदेश के पास क्या है, पूरे भारत में जितने वन क्षेत्र हैं उसका 9 परसेंट केवल अरुणाचल प्रदेश के पास है। ये हो गया। और अगर हम लोग बात करते हैं, ये तीसरा जो आता है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ ऐसा राज्य है जो पूरे भारत का केवल 8 परसेंट वनावरण लेके फैला हुआ है। और तीसरे नंबर पर और चौथे नंबर पर आता है ओडिशा आता है। ओडिशा ओडिशा जो है, ओडिशा के पास सात परसेंट है। पूरे भारत के जहाँ जितना वन क्षेत्र है उसका सात परसेंट केवल ओडिशा के पास है। और इसके बाद आता है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र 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 भी सात परसेंट है। महाराष्ट्र पूरे भारत के जो वन क्षेत्र है उसका सात परसेंट केवल महाराष्ट्र के पास है। तो ये हो गया। अब हम लोग देखते हैं, ये तो हो गया ओवरऑल में कि पूरे भारत में जितना है उसका कितना परसेंट किस राज्य के पास है। तो ऐसे ऐसे सभी राज्यों के पास है, इतना हम आप लोगों को एक एनालिसिस करने के लिए बता दिए। और अगर हम लोग बात करें इसके बारे में कि, कि कौन सा राज्य के पास अपनी भूमि का कितना परसेंट केवल वन फैलाए हुआ है, ये अलग बात है। ये पूरे भारत के तुलना कर रहा है, पूरे भारत में जो ज़मीन है, पूरे भारत में जो वन क्षेत्र है उसका कितना परसेंट राज्यों के पास है। और हम लोग को अब आप लोगों को जो ये हम बताने जा रहे हैं कि अपने ही राज्य में कितना परसेंट कौन सा राज्य फैलाए हुआ है वन क्षेत्र, तो सबसे ज़्यादा है मिजोरम। यहाँ हम देख लें मिजोरम, मिजोरम जो है अपनी भूमि पर, ये भारत के परिप्रेक्ष्य में था और ये अपने हैं। मिजोरम जो है अपनी भूमि पर जो है पचासी परसेंट वन वन आवरण फैला हुआ है। लेकिन यहाँ देखिए पंद्रह परसेंट केवल वन नहीं है इसकी भूमि पर, जितना इसके पास अपनी भूमि है उसका पंद्रह परसेंट केवल खाली है, लेकिन पचासी परसेंट जो है पूरा वन क्षेत्र फैले हुए हैं, वन आवरण। और अगर हम दूसरे बात पर बात करें, दूसरे इसमें बात देखें, अरुणाचल प्रदेश आता है। अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश के पास जो है सेवेंटी नाइन, अरुणाचल प्रदेश की जितनी ज़मीन है उसका सेवेंटी नाइन परसेंट जो है घेरा हुआ है वन क्षेत्र। और तीसरे नंबर पर आता है मेघालय। मेघालय के पास जितनी अपनी भूमि है उसका लगभग छिहत्तर परसेंट, छिहत्तर परसेंट जो है मेघालय की अपनी जो ज़मीन है उसका छिहत्तर परसेंट वन क्षेत्र फैला हुआ है। अब आता है मणिपुर।
मणिपुर ऐसा है जो इसके पास अपनी जो भूमि है इसका लगभग चौहत्तर परसेंट चौहत्तर परसेंट वन क्षेत्र फैला हुआ है इसके पास। इसके बाद एक आता है नागालैंड। नागालैंड नागालैंड जो है इसके पास जो अपनी मौजूदगी ज़मीन है, जैसे ये सब था, उसका चौहत्तर परसेंट ये भी है, चौहत्तर परसेंट। तो हम लोगों ने यहाँ, हम लोग यहाँ देख लिए कि जो ये रिपोर्ट आई थी Bhartiya Van sarvekshan की, जो प्रत्येक दो वर्ष पर प्रकाशित होती है और इसको पर्यावरण और वन मंत्री जो होता है वो प्रका वो पब्लिक करते हैं इसको। इसमें क्या इस साल रिपोर्ट में कहा गया कि भारत के पास पूरे विश्व का दो परसेंट जो है वन क्षेत्र है। अगर हम भारत की बात करें, भारत कितना परसेंट वन क्षेत्र अपने यहाँ फैलाए हुआ है, तो चौबीस परसेंट। सबसे ज़्यादा ये ब्राज़ील के पास, उसके बाद पेरू के पास, कांगो के पास है और ये रूस के पास है। इस इतना ये हो गया अपने क्षेत्र में। और उसके बाद भारत के परिप्रेक्ष्य हम लोगों ने देखा कि पूरे मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा है, अरुणाचल प्रदेश में भारत के परिप्रेक्ष्य में, यानी जितना भारत के पास है उस उतना है ये। और ये हम लोगों ने देखा कि अपने ज़मीन पर, यानी कुल अपने राज्य में, किसी से तुलना उलना यहाँ नहीं करना है, यहाँ सिर्फ अपने राज्य जितना अपने राज्य के पास उसकी भूमि है उसका कितना परसेंट जो है अपना वन क्षेत्र फैलाया हुआ है, तो ये है। यहाँ अगर हम लोग थोड़ा सा यूटी की बात करें, जो होता है वो जिसे यूटी को हिंदी में क्या बोलते हैं, भारत संघ जो होता है, केंद्र शासित प्रदेश। केंद्र शासित प्रदेश का अगर हम थोड़ा सा बात कर लें तो लक्षद्वीप, जो लक्षद्वीप होता है, लक्षद्वीप जो है सबसे ज़्यादा है, लगभग नब्बे परसेंट के आसपास वन क्षेत्र उसमें फैला हुआ है लक्षद्वीप में। और लक्षद्वीप के बाद आता है ये अंडमान एंड निकोबार। अंडमान और निकोबार जो है उसके पास लगभग जो है इक्यासी परसेंट वन क्षेत्र फैला हुआ है। ये हो गया थोड़ा सा यूटी के बारे में हमने बता दिया। तो हम लोगों ने यहाँ देख लिया कि क्या क्या था, वन क्षेत्र क्या होते हैं, वन आवरण क्या होते हैं, ये सब जो इसकी रिपोर्ट हाल ही में आई है, तो ये current affairs से जुड़ा हुआ एक महत्व, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक था। तो हम लोग मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।